Hello Friends, last program हमने कौन सा करा था? हमने अपनी file के अंदर से line by line read करा था contents और उसको screen पर display करा है थे उस time मैंने आपको बोला था कि आप अपनी file के contents किसी दूसरी file के अंदर भी copy कर सकते हैं तो अगर आपको अपनी file के contents किसी दूसरी file के अंदर copy करना है तो उसके लिए जो आपका logic होगा वो क्या होगा सबसे पहरे आप क्या करोगे अपनी source file का path और destination file का path आप input कराओगे फिर क्या करोगे source file को read mode में open करोगे और जिसके अंदर आपको write करना है लियने के destination file जोगी उसको आप किस mode में open करोगे write mode में open करोगे फिर आप source file के अंदर से characters या line जिस तरीक से भी आप चाहते होगे उस तरीक से आप read करोगे और अपनी किस file के अंदर डालते रहोगे अपनी destination file के अंदर डालते रहोगे अगर आप fput c function use कर रहो तो आपको read किस तरीक से करना पड़ेगा पर sua character करना पड़ेगा तो उसके f character by character read करने के लिए आपको पास function कॉंसा हता है f get c होता है और character by character file के अंदर लिखने के लिए आपको पास function कह 하た हुता है that is fput c function होता है अब हर बार read करते रहोगे जब तक आपको क्या नहीं हो जाता आपकी source file के अंदर से character मिलना बंद नहीं हो जाते, that means वो null character कर नहीं पहुच जाता है, तो ये third step है, वो कब तक repeat होता रहेगा, जब तक source file के अंदर characters मिलना बंद नहीं हो जाते, किब तक उसके अंदर characters मिलते रहेंगे, आप अपनी destination file के अंदर लिखते रहोगे, जब ये step complete हो जाएगा, तो आप अपनी source file को और destination file को, that means this file के अंदर, आपको write कर रहा थे, उसको close कर देना रहा लागता, होगा, normally आप copy करने के लिए आपके पास command होती copy, suppose abc.txt to xyz.txt, आप ऐसे ही करते हो, इससे क्या होता है, ये आपकी क्या होती है, that is source file होती है और ये आपकी कान से होती है, that is destination file होती है, ऐसे होता है, तो इस condition में क्या होता है, source file के इंदर से आपका text या जो भी चीज़ लिखी होती है, वो उसको read करता है और आपकी destination file के अंदर transfer कर देता है, ये तो उसका logic था, चलिए इस program को मैं आपको समझा देता हूँ फिर इसको execute भी करते हैं तो इस program को बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा यह आपका program है सबसे पहले आप क्या करोगे अपनी stdio.h और stdlib.h को include कर लोगे फिर आप file pointer फिर आपको file का नाम input करना है source file और destination file तो उसके लिए आप character array बना लोगे और 100-100 का character array source path के लिए और destination path के लिए बना लोगे अब file के अंदर से जो character read करोगे उसके लिए आपने variable ले लिए that is ch अब आपनी user को message दिया कि enter source file path तो user ने suppose यहाँ पर दिया test.txt तो यह file exist होनी चाहिए अगर यह नहीं होगी तो आप वास वो नीचे read करेगा मैं आपको बताऊँगा तो यह किसके अंदर चलाएगा source path के अंदर चला जाएगा path file का नाम then अगर फिर वो आप से क्या बोचेगा enter destination path.txt suppose आपने यहाँ पर देती है test.test2.txt तो आप इसके अंदर जितने भी correct test होने चाहिए वो किसके चला अंदर चला आने चाहिए that means इसके अंदर जितना भी material होने चाहिए वो test2.txt के अंदर चला जाना चाहिए और यह वाला यह नाम है किसके अंदर store हो जागा test path के अंदर store हो जागा फिर आपने क्याला क्या लिखा source file equals to f open source path इस file का नाम that means test.txt को आपने किस mode में open करा read mode में और जिस file का अंदर आपको लिखना है that is destination file उसको open करा आपने किस mode में write mode में अब यह file बनी भी तो नहीं होगी तो इसको क्या करेगा write mode में जब आप open करोगे तो यह file create कर देगा जब यह file create हो जाएगी तो फिर आप check करा रहो if source file double equals to null या फिर destination file equals to null that means अगर इन दोनों में से कोई file नहीं मिलती है suppose यह तो बन गई लेकिन source file जो आप specify कर रहे थे वो आपकी थी नहीं तो इस condition में हो क्या करेगा कि आपको message देदेगा unable to open a file please check if file exists and you have a read write privilege यह आपके पास message आएगा और program से exit function क्या करेगा program से बाहर चलाय आएगा अगर यह दोनों file आपके पास खुद यानि कि यह file थी और यह file तो create होई जाएगी इसके लिए तो कोई message आएगा यह नहीं फिर क्या होगा तो ch के अंदर एक character तो आगया ch क्या है end of file तो नहीं है जब तक eof किसको define करता that is end of file यह end of file को check कर रहा है जब तक end of file नहीं होता यह loop चलते रहेगा और एक यह character किसके अंदर transfer करते रहेगा that is ch के अंदर f-c क्या करेगा जो भी ch के अंदर character आया है वो आपकी destination वाली file का अधर write कर देगा fget c क्या कर रहेंगा source file क अंधर से 1 character लेगा और किस के अंदर transfer करता रहेंगा ch के अंदर transfer करता रहेगा ये loop जब ch के अंदर एकई करकर आपके characters आते रहेंगे और फूट c के थुरू किस के अंदर रहेंगे आपकी destination file के अंदर जाते रहेंगे, और यह loop, loopके अंदर चलते रहेंगे, जब तक ch के अंदर क्या नहीं मिल जाता, End of file का backtracker जो होता है, वो नहीं मिल जाता है, तो यह loop चलता रहेंगा, š bayister read कता रहेंगा, काएगर दूसरी files के अंदर, transfer करता रहेंगा, जब यह file copy हो जाएगी तो आपके पास message कि यह loop से बाहर आ जागा, loop से बाहर आने के बाद आपके पास message किया जागा, files copied successfully और आपके पास तो नहीं आ रहा है, अगर end of file आ रहा है तो loop से बाहर चलाएगा और लूप से बाहर चलाएगा नहीं तो क्या करेगा, f would c क्या कर रहा है कि ch के अंदर जो वो character आ रहा होगा, वो इस file के अंदर transfer कर देगा, चलिए मैं इस program को आपको execute करके दिखा देता हूँ, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, अपना c open करना पड़ेगा, तो c open कर लेते है, f3, तो हमारी कौन सी file है, that is day 34 है, उससे पहले मैं आपको क्या करता हूँ, यह पर get cs लिख देता हूँ, तो आपको user screen stop होके दिखाता रहा हूँ, उससे पहले मैं आपको क्या करता हूँ, अपनी file के contents दिखा देता हूँ, screen clear कर देता हूँ, type test.txt, देखे test.txt के अंदर यह contents है, type test2.txt, देखे यह भी file नहीं है, यह जब program हम execute करेंगे, तो यह file बन जाएगी, चलिए, यहाँ से बाहर निकलते हैं, और अपने program को execute करते ह तो सबसे पहले हम से क्या पूचे है, source file का नाम, क्या क्या रहा है, enter source file name, तो मैं यहाँ पर क्या दे रहा हूँ, test.txt, then यह आप से पूचे है, अपनी destination file का नाम दिए, मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, test2.txt, enter करता हूँ, आपको यह message क्या है, files copied successfully, अब check कर लेके, screen clear कर देत से, type, test.txt, यह message यहाँ आपको content, फिल में लगता हूँ, type, test2.txt, sorry, type की spelling अला था, तो आपके जो text.txt तिके अंदर contents थे हूँ, किसके अंदर चले गए, text2.txt तिके अंदर चले गए, तो यहाँ पर आप क्या कर रहा थे, देखे, source file के लिए, आपने एक reference बनाया था, source file, destination file के लिए, और इसका नाम इस्टोर करने के लिए, आपने character area बना लिया थे, फिर आ आपकी मिल रहे है, source file आपके mode में open कर रहा हो, read mode में, और destination file यूँगा उसके अंदर आपको लिखना है, तो आपके mode में open कर रहा हो, write mode में open कर रहा हो, check कर रहा हो, source file और destination file exist करती है और नहीं करती है, अगर exist करती है, तो ठीक है, नहीं तो हो, यह message print कर दे, अगर exist करती है, source file के अंदर से एक करेक्टर लेगा ch के अंदर जाएगा, ch check करेगा तो end of the file तो नहीं है, अगर end of the file नहीं है तो वो loop के अंदर चलायागा, और क्या करेगा ch के अंदर जो value आई है वो destination file के अंदर write करता रहेगा फिर यह क्या करेगा, f get c से क्या करेगा से एक करेक्टर लेगा, cheese के अंदर transfer करता रहेगा, ch के अंदर enfur करता रहेगा और यह loop, जब तक चलता रहेगा जब तक ch के अंदर end of the file नहीं मिल जाता और जब तक loop चलता रहेगा, जब तक वो क्या करताऊ झो भी character ch के अंदर रहेगा destination file के अंदर राइट करता रहेगा जब यह लूप चलना बंद हो जागा that means condition false हो जाएगी तो सारे characters destination file के अंदर लिग गया होंगे उस condition में फिर आप जाओके message के प्रेंट करा दो file copied successfully और उसके अब दोनों file को अपनी source file और destination file को close कर दे रहे हो चलिए इसको तो आपको मैंने समझा दिया कि अब बाहर निकल जाता हूं सी से कि सी से हम बाहर निकल आए तो आपको आज मैंने जो बताया वह क्या बता है कि आप एक file से दूसरी file के अंदर second file के अंदर contents कैसे transfer करते हो तो मैंने आपको बताया कि अपनी file से आप जो अपके source contents होगे वो अपनी दूसरी file के अंदर कैसे transfer करोगे और उस source file का character by character read कर रहा हूं और destination file के अंदर भी character by character उसको write कर रहे हो तो Ó करड क्रेक्टर रीट करने के लिए अपको पास फंक्शन निक है था णम्रात पास चाह लिघ आपकेक्टर। झाविच क्या दा सिर्ट चाह वयजह तो प्लीज मुझे एंक कमेंट सेक्शन में लिखे मैं कोशिश करूँगा आपके doubts को clear करने की और आपके comments का reply करने की thank you